हाई गाईज, Become Genius YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत सा अगत है अगर आप अपने आधार कार्ड में मुबाईल नमबर को लिंक करने की सोच रहे हैं या फिर मुबाईल नमबर को अपडेट करने की सोच रहे हैं तो अगर आपके आधार कार्ड से कोई मुबाईल नमबर लिंक नहीं है और आप लिंक करना चाहते हैं या फिर ऐसा मुबाईल नमबर लिंक है जो वो खो गया है या फिर जो बंद हो गया है या फिर आपके पास में वहां सिम कार्ड नहीं है तो उसको आप कैसे अपडेट कराएंगे वो समय इस वीडियो में step by step बताने वाला हूं तो वीडियो को बिना skip किये आपको end तक देखना है दोनों method clearly समझाँगा आपको दोनों method clearly समझ में आ जाएंगे और आप easily अपने अधारकार में mobile number को update कर पाएंगे तो चलिए time को बिना waste के चलते हैं laptop की skin की तरफ यह देखी friends आप देख सकते हैं अपने laptop की skin पर आचुके हैं और यहाँ पर मैंने दोनों method open की हुए सब सब पहला method जो है वो है UIDI की website द्वारा यहाँ पर हमें एक appointment book करनी होती है और appointment book करने के बाद हमें आधार सेंटर पर विजिट करना होगा ठीक है आधार सेंटर पर विजिट करने के बाद हम अपने आधार कार्ड में easily mobile number को update कर आप आएंगे इसके लिए आप यहाँ पर देखी यहाँ पर login by mobile number या फिर email id तो चलिए मैं यहाँ पर mobile number type कर लेता हूं कि मुबाइल नमबर टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको यह capture फिल अप कर देना है मुबाइल नमबर और capture फिल अब करने के बाद send OTP के उपर क्लिक करना है इस ऐसा करने से आपके मुबाइल नमबर पर जो आपने यहाँ पर भी फिल अप किया है इस पर एक OTP जाएगा और OTP को यहाँ पर आपको verify करना है चलिए मैं कर देता हूं देखिए friends OTP जा चुक है मैं यहाँ पर OTP को फिल अप कर दिया और यहाँ submit OTP and proceed के उपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक उपर की तरफ बटन देगा New Enrollment आप इसके उपर क्लिक करेंगे देगे यहाँ पर आपको Name, Date of Birth, Gender और Residence टाइप को चूज करना तो मैं यहाँ पर डाल रहता हूं सभी को मैं fill up कर लेका हूं ठीक है इसे भी fill up करने के बाद यहाँ save and proceed के उपर क्लिक कर देना है उसके बाद New Enrollment I have valid document as proof of identity and proof of address ठीक है तो देखी यहाँ पर मैं इसको चूज करूँगा उसके बाद देखी यहाँ पर आपको अपना care of name, father names ठीक है सब चीच यहाँ पर डालने है pin code, address, landmark, contact details, सब चीच है यहाँ पर आपको fill up कर लेनी है ठीक है यहाँ पर पहले email को verify करने के लिए बहुलाज चलिए, email को verify कर लेते हैं email verify करने के बाद आपको यहाँ save and proceed के ओपर क्लिक करना है उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपने जो भी detail fill up की है वो सब यहाँ पर आ गई है ठीक है और इनको edit करना है तो आप यहाँ बटन देख सकते हैं इनको edit करना चाहते हैं इनको अभी edit भी कर सकते हैं अब यहाँ पर आपको checkbox मिलेगा इसको check करने के बाद आपको submit के ओपर क्लिक करना है यह देखें यूवर application has been created तो आपको यहाँ पर एक id create हुई है आपको इसको save करके रखना है होना नहीं है आप इसको कहीं पर लिख करके रख लिजे या फिर copy paste करके रख लिजे अब आपको यहाँ पर book appointment के ओपर क्लिक करना है अब यहाँ आपको search by center name आप यहाँ center name के दुवारा भी center को search कर सकते हैं या फिर pin code के दुवारा भी आप center को search कर सकते हैं आपकी area में जहाँ पर भी आदार center है जहाँ पर आप book appointment करना चाहते हैं वो आप यहाँ से देख सकते हैं तो आप यहाँ पर एक काम करें जो भी आप देखिए अभी यहां पे कोई भी आधार सेंटर सो नहीं कर रहा है, कोई सायद कोई इसू है, क्योंकि मैंने मुझे फरनगर सिटी डाला हुआ है, तब भी यहां पे आधार सेंटर नहीं डाला है, जबकि मुझे फरनगर सिटी में बहुत से आधार सेंटर अवेलेबल हैं, त यह आप देख सकते हैं, यह आपकी receipt open हो गई है, यह देखेगा, तो इस receipt को आप first page इसका print कर लिजएगा और इसको आपको आधार सेंटर पर लेकर जाना होगा, चलिए अब दूसरा तरीका जान लेता है, दूसरा तरीका क्या है, उसके लिए देखी, यह मैंने link दिये हुगा वहाँ पर click करके इन दोनों portal पर पहुँच सकते हैं, यह है इंडिया post के माध्यम से, इंडिया post के माध्यम से भी आप अपने आधा card में mobile number को update कर आ सकते हैं, इसमें method क्या होता है, इसमें यहाँ पर आपको apply करना होगा, apply करने के बाद post office से कोई agent आएगा जो आपके घर प आपको अपडेट करा देंगे, तो यहाँ पर आपको name डालना है, address डालना है, email id, mobile number, ठीक है, और यहाँ पर सभी चीज़े डालने के बाद यहाँ आपके mobile पर एक OTP जाएगा, चिले मैं देख लेता हूँ, ठीक है, मैं सभी detail को fill up कर लेता हूँ, देखें, यहाँ पर आप OTPB आधार सर्विस, आपको यह चूज़ करना है, और नीचे की तरफ आएगे, तो नीचे की तरफ आपको यहाँ पर दूसरी नंबर पर mobile email to आधार linking, ठीक है, यह चूज़ करना है, उसके बाद request OTP पर किलिक करना है, और आपके mobile पर एक OTP जाएगा, जिसको यहाँ पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर आप देखेंगे, request submitted successfully, request reference number, यहाँ पर आपको एक reference number मिलता है, आप इसको भी safe रखेंगे, अपने पास में कहीं पर आपको लिक कर रख लेना है, और दूसरी बात, इस process में लगभग 15-20 दिन लगते हैं, और 15-20 दिन लगते हैं, दूसरी ज जो पहला method दिखाया, वहाँ पर मुझे कोई आधार सेंटर सो नहीं कर रहा था, वरना आधार कार्ट सेंटर सो करने के बाद, आपको date भी मिलते हैं, आपको कौन सी date आपके लिए suitable है, आपको वहाँ पर चूज करना होता है, तो आप अपने आप से करके देख लिजा, कोई कोई दिक्कत आये, तो आप मुझे से comment की मादियम से पूछ सकते हैं, अब देखिए ये समझे लिजिए, इस method में आपको reference number मिल गया, उसके बाद आप यहाँ से इसको track कर सेगे, ओपर आप देखें, click to track your request, यहाँ पर click करेंगे, और यहाँ पर आप इस tracking number को डार करके fetch कर देखेंगे, यहाँ से आप देख पाएंगे कि आपके application का status क्या है, तो भी हमने इस application को अभी डाला है, तो यह भी branding सो कर रहा है, तो कुछ time के बाद post office वाले इसको देखेंगे, और देखने के बाद आपके घर पर आ करके, जो भी verification करेंगे, वो वहाँ पर आई आए आपक से पूछेंगे, आपका नाम, पता, सबी चीज़े confirm करेंगे, ठीक है, उसके बाद आपके आधा कार में mobile number को update कर दे जाएगा, तो यह बहुत ही simple है, और बहुत easy है, बस यह मान के चलें कि इस method में आपको time लगने वाला है, पहले method में time नहीं लएगा, क्योंकि आप आधार आपको clearly समने में आ गए होंगे, दोनों method के लिए दोनों link में वीडियो को पसंद आया, तो please video को like कर दीजेगा, और हमें comment करके जरूर बताएगा, यह video आपको कैसा लगा, ऐसे ही और भी informative video देखने के लिए चैनल को subscribe करें, साथ ही bell icon को own कर लीजेगा, ताकि future में आने वाल वीडियो आप तक पहुचते रहें और कोई भी video आपसे मिसना हो,